Hello friends, welcome back to my YouTube channel plants and pets lover. Friends, हमें अपने प्लांट को अच्छी ग्रोथ के लिए क्या करना है फ्रेंड्स, तरह तरह के fertilizer देने हैं और हमें अपने प्लांट्स को फंगस कीड़ों से भी बचाना है, क्योंकि जब भी मौसम चेंज होता है तो फिर हमारे प्लांट पे कीड़े या फंगस भी लगने लगते हैं। तो ये हमें ध्यान रखना है, मिट्टी में भी ध्यान रखना है, क्योंकि अभी ऐसा टाइम आने वाला है मिट्टी में भी चींटियाँ होंगी, कीड़े होंगे, तो ये ध्यान रखना है आपको, क्योंकि चींटियाँ भी हमारे प्लांट को, रूट्स को खा जाती हैं, ख़राब कर देती हैं। तो उसके लिए हमें एक fertilizer बनाकर रखना है और अपने अपने प्लांट्स पर टाइम टाइम पर उसको यूज़ करना है। और जो भी हमारे फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं उनको एसिडिक सॉइल पसंद होती है, जैसे गुड़हल, मोगरा, गुलाब, चमेली, इन सबको एसिडिक सॉइल चाहिए होती है और एसिडिक सॉइल से ही हमारे प्लांट ग्रोथ करते हैं और जो हम खाना अपने प्लांट को देते हैं वो उसको इनटेक कर पाते हैं। इसलिए हमारे प्लांट को एसिडिक सॉइल दीजिए। कैसे देनी है उसके लिए आप तरह तरह के fertilizer दे सकते हैं। चाय पत्ती का fertilizer दीजिए फ्रेंड्स। ये देखिए आज लेकिन मैं दे रही हूँ नींबू से तैयार fertilizer करूँगी और इसको आप अपने प्लांट पर मिट्टी में भी यूज़ कर सकते हैं और इसको आप स्प्रे भी कर सकते हैं। अगर पत्तियों पे मिलीबग वगैरह है तो उस पर भी आप इसको यूज़ कीजिए। और मिट्टी में देने से फ्रेंड्स जो भी मिट्टी में कीड़े चींटियाँ जो भी होंगे, स्नेल्स होंगे, किसी भी तरह के जो छोटे छोटे कीड़े जो हमारे प्लांट को नुकसान देते हैं वो इससे ख़त्म हो जाएंगे। और जो भी प्लांट आपने प्रून किए थे उनकी ग्रोथ शुरू हो चुकी होगी, तो और ज़बरदस्त ग्रोथ लाने के लिए ये fertilizer बहुत ही ज़रूरी है। तो ये देखिए नींबू के छिलके, आप शायद नींबू के छिलके फेंक देते होंगे फ्रेंड्स, लेकिन इनको फेंकने की गलती मत कीजिए, ये हमारे प्लांट्स के इम्यूनिटी बूस्टर का काम करते हैं। ये देखिए मैंने नींबू के छिलके इस बॉटल में मैंने दो तीन महीने हो गए हैं फ्रेंड्स, ये मैंने इसमें डालकर रखे थे, अभी बिल्कुल नींबू के छिलके का पता ही नहीं चल रहा है, बिल्कुल वो घुल चुके हैं। तो ये ऐसे आप छिलके इकट्ठे करते जाइए और बॉटल में भर के रखिए और ये सालों साल चलने वाला fertilizer है, ये कभी ख़राब नहीं होगा। आप इसको अपने प्लांट्स में बीस दिन में एक बार यूज़ कीजिए। मिट्टी में थोड़ा सा डाल दीजिए क्योंकि इससे हमारे प्लांट की मिट्टी एसिडिक बनेगी। तो जो भी फ्लावरिंग प्लांट है आप उनमें यूज़ कर सकते हैं। और यूज़ किस में नहीं करना है, अवॉइड करना है कैक्टस में और सेकुलेंट्स प्लांट में इसको मत दीजिए, और क्योंकि अगर हम उसमें देंगे तो वो प्लांट्स ख़राब भी हो सकते हैं, इसलिए आप इसको फ्लावरिंग प्लांट्स में यूज़ कीजिए। और कितना यूज़ करना है, बहुत ही कम क्वांटिटी में यूज़ करना है। एक लीटर पानी में आप एक चम्मच या थोड़ी सी डेढ़ चम्मच ले सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि ये बहुत स्ट्रॉन्ग fertilizer है। और एक लीटर पानी में ही आप एक स्पून या हाफ स्पून हल्दी भी मिला सकते हैं। हल्दी अपने आप में एक एंटी फंगल, एंटीबैक्टीरियल, एंटीसेप्टिक है। ये भी हमारे प्लांट में चींटियों को नहीं होने देगी, कीड़ों को नहीं होने देती है। वैसे भी आप हल्दी अपने प्लांट्स में ज़रूर यूज़ कीजिए।
हल्दी भी बहुत अच्छा वर्क करती है। तो आप वैसे भी हल्दी एक एक चम्मच अपने प्लांट्स में डालते रहिए। पंद्रह बीस दिन में एक चम्मच अगर हल्दी भी डालते रहेंगे अपने प्लांट में, उससे भी हमारे प्लांट में मिट्टी में कीड़े वगैरह नहीं होंगे। तो ये मैंने थोड़ा थोड़ा पचास पचास एम एल के आसपास मैंने प्लांट्स में डाल दिया है और इससे बहुत ही अच्छी ग्रोथ करेंगे हमारे प्लांट। और नींबू के छिलके में, नींबू में क्या पाया जाता है फ्रेंड्स? नींबू में विटामिन सी अच्छी मात्रा में है और कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम, जिंक तो इसमें अच्छी मात्रा में है, इसलिए ये हमारे जो फ्लावरिंग प्लांट हैं उनके लिए बहुत ही बेस्ट fertilizer है। ये मैंने संतरे का बना कर रखा हुआ है फ्रेंड्स, इसमें संतरे के छिलके हैं और इसमें मैंने गुड़ भी मिलाया है। तो ये बायो एंजाइम है, ये भी बहुत ही बेस्ट है। ये भी हमारे प्लांट के लिए पंद्रह बीस दिन में एक एक चम्मच मैं एक लीटर पानी में मिलाकर ये यूज़ करती हूँ। तो ये दोनों ही fertilizer हमारे प्लांट की मिट्टी को एसिडिक बनाने में मदद करते हैं। और फ्रेंड्स, जो नींबू के छिलके का fertilizer है, इसको आप एक लीटर पानी में एक चम्मच डालिए बस, और फिर उसको आप प्लांट्स पर स्प्रे भी कर सकते हैं। तो कभी भी आप ये छिलके फेंकने की गलती मत कीजिए और आप इसको अपने प्लांट्स में fertilizer के रूप में यूज़ कीजिए, बहुत ही बेस्ट है फ्रेंड्स। जो भी हमारे किचन में वेस्ट निकलता है वो बेकार नहीं है, वो हमारे प्लांट्स के लिए बहुत ही अच्छा fertilizer के रूप में काम कर सकता है। तो ये छिलके हैं, ऐसे मैं इकट्ठे करती हूँ। ये दूसरी तरीका है फ्रेंड्स, अगर आप ऐसे दो तीन दिन के छिलके हैं आपके पास, इनको भिगोइए, दो दिन के लिए इसको छोड़ दीजिए इसमें पानी में भिगोकर, और फिर दो दिन बाद इसको जितना fertilizer है उसका डबल करके आप पानी डालिए और मिला करके इसको प्लांट्स में अपने दे सकते हैं मिट्टी में। तो ये भी तरीका बहुत अच्छा है। और ऐसे जो बना कर रखते हैं फ्रेंड्स सालों साल चलने वाला, ये भी आप बना कर रख सकते हैं। तो मैं टाइम टाइम पर इसको यूज़ करती रहती हूँ अपने प्लांट्स में। तो आप भी अपने प्लांट्स की ग्रोथ के लिए fertilizer यूज़ कीजिए फ्रेंड्स, और इसको ऐसे बना कर रखिए बॉटल में और इसको बीच बीच में खोलते रहिए, कहीं गैस बन गई तो फिर ये फ्रेंड्स थोड़ा सा गैस निकालनी होती है इसमें, नहीं तो फिर हमारी बॉटल फूट भी सकती है। नहीं तो अभी तो नहीं बनेगी, अब तो ये हो चुका है डिकम्पोस्ट अच्छी तरह, लेकिन शुरू में जब हम भिगो कर रखते हैं तो हमें इसको अगले एक एक दिन में खोलना पड़ेगा थोड़ी गैस निकालने के लिए। तो फ्रेंड्स ये थे बहुत अच्छे fertilizer, आप बनाइए अपने प्लांट्स को दीजिए। Thank you friends.